पुलिस की टीम शराब की सूचना मिलने पर छापेमारी करने जाती है, लेकिन अचानक उसके ऊपर हमला हो जाता है और फिर देखते ही देखते उसके कई जवान घायल हो जाते हैं। शराब को पकड़ने के लिए लगातार अभियान चलाया जा रहा है, लेकिन कई जगहों पर पुलिस को खुद अपनी जान बचाकर भागनी पड़ रही है। तो कुछ जगहों पर पुलिस वाले जानबूझकर लोगों को परेशान भी कर रहे हैं और इसको लेकर कई प्रकार के सवाल भी उठे हैं। कई जगह से तो इस प्रकार की खबर भी आई कि पुलिस की तरफ से जानबूझकर गांव में लोगों को जाकर परेशान किया जा रहा है। और इस समय की जानकारी यह है कि एक जगह पुलिस शराब की सूचना पाकर छापेमारी करने जाती है और जिस घर पर छापेमारी करने जाती है वहां की छत से महिलाओं और बच्चों द्वारा पुलिस पर पत्थर चलाए जाते हैं और इसमें एक पुलिस का जवान जख्मी हो जाता है और इस छापेमारी में कई और जवान भी शामिल थे, लेकिन वे बाल बाल बच जाते हैं या फिर उनको हल्की चोट आती है। मतलब कि पुलिस की टीम गांव में छापेमारी करने जाती है तो उन पर हमला किया जाता है। और कुछ दिन पहले यह भी खबर आई थी कि ये गांव में पुलिस के जवान पहुंचते हैं और वहां जबरन खाद रखने के नाम पर, यानी कि जो पहले से खाद रखा गया था उसके नाम पर परेशान करते हैं। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
हमारी बच्ची पटना में अकेली रहती है और जॉब भी करती थी, परंतु अभी जॉब छूट गया है और इस बीच उसकी तबीयत जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। हनुमान ऐप के माध्यम से उसे जानकारी मिली और हमारे आने तक, यानी कि ऑपरेशन तक सारा देख रेख हनुमान ऐप के थ्रू हुआ। धन्यवाद हनुमान।
यह सब बताने का मेरा मकसद है कि कुछ जगहों पर शराब चेकिंग के नाम पर पुलिस वालों की तरफ से भी जबरदस्ती की जा रही है और बेवजह आम लोगों को परेशान किया जा रहा है। तो कुछ जगहों पर पुलिस के जवान जब शराब की सूचना पाकर छापेमारी करने जाते हैं तो उन पर हमला कर दिया जाता है। ऐसे ही ये खबर भोजपुर जिले से आई, जहां शाम के समय में पुलिस के पास सूचना मिली कि ये घर में शराब रखी हुई है और फिर पुलिस के जवान वहां छापेमारी करने के लिए पहुंच जाते हैं, लेकिन पुलिस वालों को इस बात का अंदाजा नहीं होता है कि वहां उनके साथ क्या हो सकता है। भोजपुर जिले के अंतर्गत एक शाहपुर थाना आता है और इसी शाहपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत रानी सागर नामक एक गांव आता है। यह पूरी घटना इसी रानी सागर नामक गांव की है। पुलिस के जवानों को सूचना मिलती है कि इस गांव के घर में शराब रखी हुई है और फिर पुलिस के जवान वहां छापेमारी करने जाते हैं, लेकिन छापेमारी के दौरान जो पदाधिकारी शामिल होते हैं उन्हें घर में घुसते ही घर में बंधक बना लिया जाता है। जब वहां मौजूद पुलिस की टीम को इस बात की जानकारी मिली कि अंदर गए पदाधिकारी को घर में बंद कर दिया गया है, तब पुलिस की एक टीम उन्हें छुड़ाने के लिए उस तरफ बढ़ी, लेकिन जैसे ही पुलिस की टीम उन्हें छुड़ाने के लिए घर के करीब पहुंची, वैसे ही घर की छत पर मौजूद बच्चे और महिलाओं द्वारा छोटे-छोटे पत्थरों से उन पर हमला कर दिया गया।
जब उधर से हमला हुआ तो पुलिस की टीम हड़बड़ा गई और इसी हड़बड़ाहट में एक जवान पत्थरबाजी की चपेट में आ गया। बताया जा रहा है कि वह जवान भी बाकी पुलिसकर्मियों के साथ उस घर की तरफ बढ़ रहा था, जहां पहले से पदाधिकारी को बंधक बनाया गया था। जवान जख्मी हो गया तो उसे आरा के सदर अस्पताल में लाकर भर्ती कराया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है। जब यह घटना सामने आई तो संबंधित थाने के इंचार्ज के द्वारा कहा गया कि पुलिस को यह सूचना मिली थी कि बबलू पासवान के घर पर शराब रखी हुई है और इसकी सूचना पर छापेमारी की गई। थानेदार के अनुसार एसटीएफ की टीम का टीम को एक गुप्त सूचना मिली थी और इसी गुप्त सूचना के आधार पर एलडीएफ की टीम ने बबलू पासवान के घर पर छापेमारी की, लेकिन उसी समय घर की महिलाओं और बच्चों द्वारा छत से रोड़ेबाजी की गई, जिसमें पुलिस के जवान घायल हो गए। पुलिस की तरफ से यह भी कहा गया है कि पुलिस के जवानों पर हमला किया गया, जिसमें पुलिस के जवान घायल हुए, लेकिन इस दौरान किसी भी व्यक्ति की गिरफ्तारी नहीं हो सकी है। इसके अलावा शराब की सूचना पर छापेमारी करने टीम वहां पहुंची थी और छापेमारी भी करने में सफल नहीं हो पाई है। पुलिस की टीम में कई जवान शामिल थे, जिसमें से एक जवान को गंभीर चोट आई है। अब फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई के लिए योजना बना रही है और यहां पूर्व में घटित कई अन्य घटनाएं भी आपको याद आ रही होंगी, जहां कुछ जगहों पर पुलिस के ऊपर हमला किया गया तो कुछ जगहों पर शराब के नाम पर पुलिस के ऊपर आरोप लगा कि वह जबरन लोगों को परेशान कर रही है। बाकी शराबबंदी के नाम पर लगातार छापेमारी राज्य भर में चल रही है और विडंबना देखिए कि लगातार अभियान चलाए जाने के बावजूद शराब राज्य में पहुंच रही है और लोग उसका सेवन भी कर रहे हैं। नवनिर्वाचित मुखिया से लेकर सत्ताधारी पक्ष के नेता तक लगातार शराब पीते हुए पकड़े जा रहे हैं, पर पिछले कई महीनों से पुलिस शराबबंदी को सफल बनाने में जुटी हुई है। बाकी शराबबंदी कितनी सफल हुई है यह तो आप अच्छी तरह से समझ रहे होंगे और समाज सुधार यात्रा का कितना प्रभाव पड़ा है इसे भी आप महसूस कर रहे होंगे। बाकी इस मामले में आगे अगर कुछ अन्य जानकारी आएगी तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो को अभी यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा, अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा Youtube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हूं प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।